तंत्र मतलब मन को एक खास तरीके से इस्तिमाल करने को तयार होना तंत्रिक प्रक्रियाओं के लिए विस्तृत कलपना शक्ती की ज़रूरत होती है एक बहुत परिश्कृत स्तर की विस्तृत कलपना एक बहुत परिश्कृत स्तर की विस्तृत कलपना की उस हद तक ज़रूरत होती है जहां वो अभिव्यक्त हो जाती है तंत्र मानसिक प्रक्रिया को ठीक भौतिक प्रक्रिया की तरह ही बनाने की कोशिश कर रहा है कल्पना को इतना प्रबल बनाना कि कुछ समय बाद ये भौतिक की तरह हो जाए आप असल में कोई भूत बनाते हैं या आप भगवान बनाते हैं दोनों इस संभव है दोनों संभव हैं जिस भी किस्म का रूप आप चाहें उसे आप असल में बना सकते हैं पहली कक्षा में था, मतलब मैं 5-6 साल, 6-7 साल का था, मेरे ख्याल से मैं दूसरी-तीसरी कक्षा में रहा हूँगा, और मेरा एक चचेरा भाई था, वो किसी काम का नहीं था, तो उस समय, मेरे मन में, मैं, जैसे अगर मैं ऐसे बैठा हूँ, तो मैं, मैं अपने मन में घंटो खोया रहता था, किसी से कोई बातचीत किये बिना, क्योंकि मैं हर किस्म की चीज़ें गड़ता रहता था, तो मुझे मैसूर का चिडिया घर इतना पसंद था, कि मैं अपना खुद का चिडिया घर बनाना चाहता था, तो मैंने अपना चड़िया घर डिजाइन किया मैंने उसे चड़िया घर नहीं कहा वो अपने आपकी एक दुनिया थी जहां जानवर बंद नहीं किये गए थे जैसे मैं चाहता था वो हर जगा घूम सकते थे बहुत से जानवर थे और बेशक मेरे पास एक गैंडा था तो ये लड़का मैं पता है एक दिन कुछ हुआ मेरा चचेरा भाई मेरे साथ था और मैंने उससे कहा क्या तुम मेरे पालतू जानवर देखना चाहते हो उसने कहा हाँ तो मैं उसे अंदर ले गया मैं बस उससे बात करने लगा और मैं उसके साथ बैठा हुआ था और उससे मैंने कहा देखो ये सब है क्या तुमेंसे देख सकते हो इसको देखो वो हर दिन उसमें जाना चाहता था दो बार मैंने उससे जाने दिया क्योंकि उसके पास कोई ऐसी चीज थी, जो मुझे चाहिए थी. उसके बाद उसके पास कुछ नहीं रहा, लेकिन वो हर दिन उसमें जाना चाहता था, और हर दिन मुझे उसके साथ बैटना पड़ता था और उसे अंदर लिजाना पड़ता था, उसे इसकी लट लग गई थी, मैं ये बता रहा हूँ कि ये इतना असली बन सकता है. इनसान जो भी कर रहे हैं, उसी चीज को खुद को उन्नत बनाने के लिए कीजिए, ये तंतर का तरीका है, जब बात गुरू की आती है, वो शिश्यों पर तंतर का उप्योग करते हैं, अलग-अलग तरीकों से, ऐसे तरीकों से, जो वो नहीं जानेंगे. अगर आप इस तरह उर्जा के जरीए किसी शक्तिशाली देवता के साथ जुड़ जाते हैं, तो जो क्षम्ताएं उस देवता में स्थापित की गई हैं, वो आपको उपलब्ध हो जाती हैं. किसे दिन आपको वैसा मेरे साथ करना चाहिए, या अगर मैं आपको आकरशक नहीं लगता, तो आप वैसा ध्यान लिंक के साथ कर सकते हैं. तांत्रिक प्रक्रियाओं के लिए विस्थरित कलपना की जरूरत होती हैं, आप देखेंगे पार्वती एक बच्चा चाहती थी, आपके शरीर से उपकला कोशिकाएं, सामगरी के लिए पृत्वी, आपकी अपनी उर्ज़ा और आपका मन, आप उससे एक बच्चा बना ले होता है, एक बार जब हम लोगों को तांत्रिक प्रक्रियाओं में दीक्षित करते हैं, तो हम उन्हें अकेला नहीं छोड़ सकते, क्योंकि तक्नीक एक विकास शील प्रक्रिया है, तांत्रिक क्रियाओं या तांत्रिक तरीकों के साथ बदलाव नाटकी होता है, तंत्र दीक्षाओं की एक श्रंखला है अभ्यास से अधिक ये दीक्षाओं की एक श्रंखला है जब आप उसमें गए तब आप कैसे थे जब आप उससे बाहार आए तब आप वही व्यक्ति नहीं रहे क्योंकि तिबटी ऐसी संस्कृती से आते हैं जो गुए विद्या से तर है, वो जादू खोज रहे थे, वो चीजों को घटित करना चाहते थे, उन्होंने बुद्ध में राकिनी और डाकिनी और हर किसी को जोड दिया, तांतरिक सिध्धान्त में हर चीज फिट हो जाती है, क्योंकि कोई सिध्धान्ती नहीं है, सिध्धा उसे एक आठ साल के लड़के के रूप में पद्म शांभव मिल गए, हो सकता है कि ये एक बिलकुल अलग दायरा हो, और उन्होंने अद्भुत चीजें की, जो साधारन ध्यान प्रक्रियाओं के साथ कभी नहीं की गई होती